स्वागत है आपका हिंदी क्लास में। और जैसा कि मैंने पाठ पढ़ाए थे आपको हिंदी के, अब मैं आपको कुछ, आपके सामने कुछ एक्सरसाइजेज़ हैं हिंदी की, उन एक्सरसाइजेज़ को हम लोग एक साथ करेंगे। तो आप मेरे साथ एक्सरसाइजेज़ देखते रहिए, सवालों को देखते रहिए और उन प्रश्नों का उत्तर मेरे साथ याद करिएगा और लिखिएगा अपनी कॉपी में। देखिए बेटा, यहाँ पे आपको चित्र दिख रहे हैं कुछ पक्षियों के, कुछ जानवरों के। तो वो कैसे आवाज़ निकालते हैं, हमको मैच करना है, ठीक है, मिलान करना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि पहली है चिड़िया, डाल पे बैठी है। तो चिड़िया कैसे बोलती है बेटा? चिड़िया बोलती है चीची। तो हमने चीची पे मैच कर दिया। अगली है बिल्ली। बिल्ली आपको पता है, बिल्ली बोलती है म्याऊं म्याऊं, तो बिल्ली म्याऊं म्याऊं, ठीक है। फिर है मुर्गा। मुर्गा कैसे बोलता है सवेरे सवेरे? कुकड़ुक्कू, तो मुर्गा कुकड़ुक्कू। फिर है बेटा पिजन। पिजन को हम हिंदी में क्या कहते हैं? कबूतर। कबूतर कैसे बोलता है? कबूतर बोलता है गुटर गूं गुटर गूं, ठीक है। अगला है कुत्ता। कुत्ता आप सब जानते हैं, कुत्ता तो भौंकता है, कैसे बोलता है? भौ भौ, तो कुत्ता भौ भौ। उसके बाद है मेढक, ठीक है। मेढक पानी में रहता है और ज़मीन पे भी रहता है। और मेढक जो होता है, फ्रॉग जिसे हम कहते हैं, वो कैसे आवाज़ निकालता है? ट्र ट्र, है ना, ट्र ट्र, तो टर टर, ठीक है। और अंतिम में क्या है, लास्ट में क्या बचा? तोता। तोता कैसे बोलता है? टाएं टाएं या टे टे, ठीक है। तो तोता हो गया टे टे। आपने कक्षा एक में पोएम भी पढ़ी थी, तोता आ, जो होता है वो टाएं टाएं करता है, ठीक है। पैसा पास होता तो हम चार चने लाते, उस वाली का कविता में तोता कैसे बोलता था? टाएं टाएं, ठीक है। अगली एक्सरसाइज पे चलते हैं। कौशल है बोलना सुनना, कौन क्या बोलता है। अभी हमने जब मैच किया था, अब हम देखेंगे कौन कैसे बोलता है, कौन सा जानवर। सबसे पहला है कौन बोलता है मैं मैं, तो मैं मैं ऐसे कौन बोलता है? मैं मैं तो बकरी करती है, ठीक है, तो मैं मैं बकरी करती है, ठीक। अब बोलता है कौन बोलता है भौ भौ, तो भौ भौ कौन बोलता है? भौ भौ तो कुत्ता बोलता है, तो ये हमने कुत्ता लिखा। फिर है कौन बोलती है कूकू। बेटा कोयल जो होती है वो काले रंग की होती है, बहुत अच्छा गाना गाती है, तो कोयल हमेशा कूकू बोलती है, कोयल कूक देती है, ठीक है, कूकू। और कौन बोलता है कुकड़ू कुकड़ू बोलता है मुर्गा। फिर है बिल्ली का चित्र बनाओ, तो ये देखिए एक बिल्ली का चित्र बना है, ऐसे ही आप अपनी कॉपी में बिल्ली का चित्र देख के बनाएंगे और उसमें रंग भरेंगे, ठीक है।
अगला चलते हैं, इसमें लिखा है कि आसमान में आप क्या-क्या देखते हैं, चित्र देखकर नाम बताइए और लिखिए। तो बेटा यहाँ पे कुछ चित्र बने हैं जो कि हमें आसमान में देखने को मिलते हैं। अब उनको चित्र को पहचान के हमें उनका नाम लिखना है। तो सबसे पहले देखिए क्या है, गुब्बारे बने हैं और ये जो गुब्बारे होते हैं वो कहाँ होते हैं, हवा में उड़ते हैं, आसमान में, आकाश में। तो सबसे पहला चित्र है गुब्बारे का, ठीक है, तो हमने लिखा गुब्बारा। अगला देख सकते हैं आप, विमान है, है ना, कई सारे हेलीकॉप्टर्स हैं जो साथ में उड़ रहे हैं, तो इसे हम विमान कहते हैं हिंदी में। तो ये हो गया चित्र विमान का। फिर देखिए कई सारे पक्षी उड़ रहे हैं, ठीक है, ये सारी पक्षी उड़ रहे हैं, तो या तो हम पक्षी लिखेंगे या तो हम चिड़िया लिखेंगे। अगला है पतंग, ठीक है, पतंग कहाँ उड़ती है, हवा में उड़ती है, है ना, फर फर चर चर उड़ी उड़ी पतंग हमारी, तो ये पतंग जो है वो आसमान में दिखती है। फिर है तारे, ये देखिए चित्र किसका है, तारों का। रात में तारे टिमटिमाते हैं, चमकते हैं, तो ये क्या है आकाश में, तारे। और लास्ट क्या है, आखिरी में आप देख सकते हैं ये है चंदा मामा जो रात में चमकता है, ठीक है, दिन में सूरज चमकता है और रात में चंदा चमकता है, तो ये है चांद, ठीक है। तो कौन-कौन से चीज़ें आपको आकाश में दिखती हैं, उन चित्र बने हैं, गुब्बारा, विमान, चिड़िया, पतंग, तारे और चांद। अब देखिए बेटा, कहानी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ठीक है। अधिक बलवान कौन आपने पाठ पढ़ा था, उस कहानी के आधार पर अब हमें प्रश्नों को देना है। सबसे पहला है, हवा की किसके साथ बहस छिड़ गई। तो आपको पता है, मैंने आपको पढ़ाया था कि इस पाठ में अधिक बलवान कौन में दो लोगों के बीच में एक बहस छिड़ गई थी, झगड़ा हो गया था कि हम दोनों में से बलवान कौन है। तो आप बताओ किस किसमें बहस छिड़ी थी, हवा और सूरज में। तो यहाँ पे हम सूरज की तरफ निशान बना देंगे। किसके साथ छिड़ी थी, सूरज के साथ। अच्छा, हवा ने सूरज से कहा, मैं तुमसे अधिक क्या हूँ, बलवान हूँ कि कमज़ोर हूँ? बलवान हूँ। इसी में तो बहस छिड़ी थी दोनों के बीच में। और अंत में कहानी में कौन जीता था? हाँ, कहानी में सूरज जीता था, क्योंकि सूरज हवा से अधिक बलवान है। हवा की नज़र किस पर पड़ी? बेटा हवा की नज़र किस पे पड़ी थी, औरत पे कि आदमी पे? आदमी पे। उसने कोट पहन रखा था और टोपी लगा रखी थी, है ना। चित्र देखकर बताइए कौन बलवान है। अब यहाँ दो चित्र दिए हैं, एक है तंदुरुस्त मोटा हट्टा कट्टा आदमी और एक है पतला दुबला आदमी। तो आप बताइए कि मोटा तंदुरुस्त आदमी बलवान होता है कि पतला दुबला आदमी बलवान होता है? हाँ, मोटा तंदुरुस्त आदमी बलवान होता है। वेरी गुड। और जो पतला आदमी होता है वो तो कमज़ोर होगा, ठीक है।
चलिए, अगला है, कहानी को घटना अनुसार सही क्रम में लगाइए। आपने दोस्त की मदद कहानी पढ़ी थी, मैंने पाठ पढ़ाया था। अब इसमें हमको कुछ यहाँ पे वाक्य दिए हैं, घटनाएँ दी हैं, उनको हमें क्रम से यानी ऑर्डर में लगाना है। तो सबसे पहले क्या हुआ बेटा? कछुए को पानी में फेंक दिया, ठीक है। फिर है तालाब में एक कछुआ रहता था। फिर है तेंदुए ने कछुए को पकड़ा, लोमड़ी से कछुए की दोस्ती हो गई। तो ये चार वाक्य दिए हैं, तो सबसे पहला वाक्य बताइए बेटा क्या होगा? वेरी गुड, तालाब में एक कछुआ रहता था। तो अब मैं नंबर्स यहाँ पे लिख देती हूँ, ये देखिए। सो नंबर पहला वा, पहला जो वाक्य है वो क्या होगा? तालाब में एक कछुआ रहता था। नंबर टू क्या है? लोमड़ी से कछुए की दोस्ती हो गई। नंबर थ्री क्या है? तेंदुए ने कछुए को पकड़ा। और नंबर फोर आखिरी में क्या होगा? कछुए को पानी में फेंक दिया। तो यही घटना हुई थी। सबसे पहले कहानी शुरू हुई थी कि तालाब में कछुआ रहता था, कछुए और लोमड़ी के बीच में अच्छी दोस्ती हो गई थी। और एक दिन जब वो लोग बातें कर रहे थे तो वहाँ पे तेंदुआ आ गया और तेंदुए ने कछुए को मुंह में पकड़ लिया और उसको फिर लोमड़ी की बात सुन के कछ तेंदुए ने क्या किया, उसके खोल को ढीला करने के लिए उसको पानी में फेंक दिया और इस तरीके से कछुए की जान बच गई लोमड़ी की समझदारी से। तो हमें अपने दोस्तों की मदद हमेशा करनी चाहिए। अब दिया है निर्देशों को ध्यान में सुनकर नीचे बने कोष्टक में खाने को पूरा कीजिए। अब यहाँ पे ब्लॉक्स दिख रहे हैं, यहाँ पे आपको कुछ ड्राइंग करनी है, ठीक है, आपको चित्र बनाने हैं। सबसे पहला है मैं बहुत अच्छा तैराक हूँ, पहले खाने में चित्र बनाओ। तो बेटा जैसा कि हम जानते हैं कछुआ बहुत अच्छा तैराक तैराक होता है, तैरता है पानी में, तो हम कछुए का चित्र बना देंगे। अगला है मैं तेज़ भागता हूँ, दूसरे खाने में चित्र बनाओ। तेज़ कौन भागता है? तेज़ तो तेंदुआ भागता है, तो हम तेंदुए का चित्र बना देंगे। फिर है मैं जंगल का राजा हूँ। आपको पता है जंगल का राजा कौन होता है? जंगल का राजा शेर होता है, तो तीसरे खाने में शेर बना दिया। और चौथे खाने में एक पक्षी का चित्र बनाइए। अब आप किसी भी पक्षी का चित्र लेके, चाहे वो तोता हो, मैना हो, कोई चिड़िया हो, है ना, कबूतर हो, किसी का भी चित्र आप बना सकते हैं। तो आपने एक पक्षी का चित्र बना दिया। तो इस तरीके से आप अपनी कॉपियों में चित्रों को बनाएंगे और उनमें रंग भरेंगे। अगला देखिए, समान अर्थ वाले शब्द लिखो। समान अर्थ वाले शब्द हमें लिखने हैं। समान अर्थ मतलब जिनका सेम मीनिंग होता है, जो देखने सुनने में एकदम समान होते हैं, सेम होते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि हवा को हम और क्या कहते हैं? हवा को हम कहते हैं समीर, ठीक है। ताकत, ताकत मतलब बल, ठीक है, तो ताकत मतलब बल।
और सूरज सूरज को हम और क्या कहते हैं? सूरज को हम रवि कहते हैं, भास्कर कहते हैं, ऐसे कई सारे शब्द हैं। तो सबसे सिंपल शब्द जो है वो है रवि। तो आप रवि को याद कर लीजिए। तो हवा का समान अर्थ वाला शब्द है समीर, ताकत का बल और सूरज का रवि। ठीक है? अब हमें उल्टे अर्थ वाले शब्दों को लिखना है। तो अधिक उल्टा मतलब विलोम लिखना है। जैसे दिन का रात, ऊपर का नीचे, आगे का पीछे, ऐसे ही अधिक का मतलब अधिक का क्या होगा? कम। कोई चीज़ अधिक होती है तो उसका विलोम क्या होगा? कम। बलवान तो कमज़ोर, जो बलवान है उसके विपरीत यानी उसके ऑपोजिट विलोम उसका क्या होगा? कमज़ोर। बंद है तो उसका विलोम क्या होगा? खुला। और गर्मी का विलोम क्या होगा? सर्दी। ठीक है, गर्मी, सर्दी। तो ये कुछ विलोम शब्द हैं जिनको आप अच्छे से याद कर लीजिए और इनकी स्पेलिंग को अच्छे से लर्न करके आप अपनी कॉपी में लिखिएगा। फिर है नीचे बने चित्रों के नाम लिखिए। आप देख सकते हैं पहला चित्र क्या है, ये तो एक बड़ा सा महल है, तो हमने लिख दिया महल। और फिर क्या है, सूरज चाचा, सूरज चमक रहे हैं तो ये है सूरज। ठीक है, अब देखो बेटा क्या है, पक्षियों की आवाज़ पहचान कर रेखा से मिलाओ। ये एक्सरसाइज तो हम पहले भी कर चुके हैं, चलिए हम फिर से एक बार, मैंने यहाँ पे मैच कर दिया है, हम आपको दिखाते हैं। तोता कैसे बोलता है? टाएं टाएं। चिड़िया कैसे बोलती है? चीची। कौआ कैसे बोलता है? काव काव। हुदहुद एक पक्षी है, वो बोलता है हुप हुप। और कोयल कैसे बोलती है? कुकू। कोयल जो पक्षी होती है वो बहुत मीठे सुर में गाती है। कोयल भी काली होती है और कौआ भी काला होता है, पर कौए की आवाज़ जो होती है वो कोयल से ज़्यादा मधुर नहीं होती। सबसे मधुर आवाज़ किसकी होती है? कोयल की। कोयल बहुत मीठा गाना गाती है, मीठी आवाज़ निकालती है। तोता कैसे बोलता है? टाएं टाएं करता है, ठीक है। और कौआ कैसे बोलता है? काँव काँव करता है। चिड़िया ची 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 करती है और कोयल कूकती है, कू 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 कू, ठीक है। अब हमें खाली जगह भरनी है। बुलबुल के अंडे जो हैं वो किस रंग के होते हैं? पाठ मैंने जब पढ़ाया था तो आपको बताया था, बुलबुल के अंडे जो होते हैं वो हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। अब बुलबुल क्या-क्या खाती है और तोता कहाँ रहता है, तो ये आपकी पाठ में दिया गया है। बुलबुल कीड़े खाती है, घास खाती है, तो वो सारी चीज़ें आपको लिखनी है, वो आप अपनी पुस्तक में देख के लिख लेंगे, ठीक है। अच्छा, तोता कहाँ रहता है? तो तोता या तो पेड़ पे रहता है या तो पिंजड़े में रहता है, क्योंकि तोता जो है उसको हम पालते हैं, ठीक है। तो आप इसको देख लेंगे और लिख लेंगे।
अब है यहाँ पे कुछ चित्र दिए हैं बेटा, और इन चित्रों में खाने दिए हैं, इन खानों को हमें भरना है अक्षरों से या शब्दों से। तो पहला आप देख सकते हैं सूरज चमक रहा है। सूरज कब चमकता है? सूरज तो दिन के टाइम चमकता है। और बगल में क्या बनी हुई है? बगल में नदी, एक नदी है और नदी में कौन तैर रही है? नदी में क्या तैर रही है बताइए? हाँ, नाव तैर रही है। तो यहाँ पे हमने न अक्षर भर दिया। देखिए, दी न दिन और न और दी नदी, तो दिन हो गया, दिन में सूरज चमकता है और जो नदी में नाव तैरती है। फिर है सवे, आप बताइए कौन सा अक्षर आएगा? वेरी गुड, रा, सवेरा, ठीक है, सवेरा। सवेरा मतलब सुबह, और सुबह के समय क्या निकलता है? सूरज निकलता है। और रात, रात के समय क्या निकलता है? चांद निकलता है। तो सवेरा और रात, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बने हुआ है, थाली सजी है और कई सारे अलग-अलग पकवान रखे हैं। तो अब हमें शब्द क्या लिखना है? प क वा, वा और न, तो वान, पकवान। तो हमने कौन सा अक्षर लिखा? व, और लगा दी आ की मात्रा, पकवान। और ये देखिए क्या है? वायुयान। पकवान के बगल में कौन सा इमेज बनी है? वायुयान की। तो ये हो गया वायुयान। तो पकवान और वायुयान। तो इस तरीके से यहाँ जो खाली ब्लॉक्स थे उसमें हमने शब्दों को या अक्षरों को भर दिया। फिर है निम्नलिखित रंगों, चीज़ों के रंग लिखिए। अब आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई हैं, उनके रंग आपको लिखने हैं। आसमान का रंग कैसा होता है बेटा? आसमान का रंग तो नीला होता है। पपीता, पपीता या तो हरे रंग का होता है जब वो कच्चा होता है, और जब वो पक जाता है तो पीले रंग का होता है। तो पपीते का रंग पीला और हरा होता है। आम, आ से, आ से आम किस कलर का होता है बताइए? आ से आम पीले रंग का होता है, पीला, पीला, ठीक है। सूरजमुखी भी आपको पता है, सनफ्लावर जिसे कहते हैं हम अंग्रेज़ी में, सूरजमुखी भी पीला फूल होता है, पीले रंग का होता है। टमाटर, टमाटर तो लाल रंग का होता है। पत्ता, पत्ता हरा रंग का होता है और गुलाब लाल रंग का होता है, ठीक है। तो गुलाब जो है वो लाल रंग का होता है, गुलाबी भी होता है, सफ़ेद भी होता है, पर जब हम गुलाब की जनरल तरीके से बात करते हैं तो गुलाब जो होता है उसको हम लाल रंग से रंगते हैं। उड़ने वालों के ऊपर घेरा लगाना है। कौन कौन सी चीज़ें उड़ती हैं? तोता उड़ता है? नहीं। सांप उड़ता है? नहीं। भालू उड़ता है? नहीं। पर चिड़िया उड़ती है? हाँ, तो देखिए मैंने चिड़िया पे निशान लगाया है। हुदहुद एक पक्षी है, वो भी उड़ता है। मोर, मोर भी उड़ता है, है ना, अपने पंख फैला के एक जगह से दूसरी जगह जब उसे जाना होता है तो या तो वो पैदल चल के अपने पैरों से जाता है या तो वो थोड़ा सा उड़ता है। कोयल, कोयल उड़ती है क्योंकि कोयल भी एक पक्षी है।
शेर शेर तो जानवर है, शेर नहीं उड़ता। कौवा एक पक्षी है, इसीलिए कौवा भी उड़ता है और बुलबुल भी एक पक्षी है, इसलिए बुलबुल भी उड़ती है। तो बेटा, इससे हमें ये बात मालूम चलती है कि जितने पक्षी होते हैं, वो सब उड़ते हैं हवा में, क्योंकि उनके पास पंख होते हैं और जिनके पास पंख नहीं होते, वो लोग नहीं उड़ पाते। जैसे जानवर हो गए, तोता, सांप, भालू, शेर, इन सब के पास पंख नहीं है, इसीलिए वो लोग नहीं उड़ पाते। अब हमें तितली का तितली का चित्र बनाकर उसमें रंग भरना है। तो आप तितली का चित्र बनाइए सुंदर सा देख के और उसमें मेरी ही तरह रंग भर दीजिए। फिर है बुलबुल अपना घोंसला किससे बनाती है? बुलबुल अपना घोंसला घास और जड़ों से बनाती है। ठीक है, पाठ में दिया गया है, अच्छे से पढ़िए और याद करिए। बुलबुल अपना घोंसला, अपना घर घास और जड़ों से बनाती है। बुलबुल के अंडे किस रंग के होते हैं, ये तो मैंने पहले भी बताया। बुलबुल के अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। तुम बुलबुल को कैसे पहचानोगे? बेटा, बुलबुल की पूंछ को देख के हम उसे पहचान सकते हैं। उसकी जो पूंछ होती है, उसका जो सिरा होता है वो सफ़ेद रंग का होता है और जो पहला भाग होता है वो लाल रंग का होता है। तो बुलबुल को उसकी पूंछ से पहचानेंगे, जो आगे से लाल और आखिरी से सफ़ेद रंग की होती है। बुलबुल का चित्र बनाकर रंग भरना है तो हम बुलबुल का चित्र बनाएँगे और उसमें फिर रंग भर देंगे। दिए गए संगीत यंत्रों को पहचानो और नाम लिखो। ठीक है बेटा, तो यहाँ पे संगीत यंत्रों को हमें पहचानना है और नाम लिखना है। तो सबसे पहला जो यंत्र है वो क्या है? सारंगी। संगीत यंत्र क्या होता है? संगीत यंत्र वो होता है जिससे, जिसके तारों को छेड़ के हमें धुन निकालते हैं और संगीत निकलता है, मधुर मधुर संगीत। मीठी सारंगी में आपने संगीत यंत्रों के बारे में पढ़ा था, तो अब यहाँ पे कुछ संगीत यंत्र दिए हैं और उनको देख के आपको क्या करना है, उनका नाम लिखना है। तो देखिए, पहला है सारंगी, अगला है तबला, फिर क्या है बेटा, फिर देखिए फिर क्या बना है, सितार, है ना, फिर है ढोलक और आखिरी में कौन सा है, वीणा। तो ये सारे संगीत यंत्र हैं। कौन कौन से? सारंगी, तबला, सितार, ढोलक और वीणा। अब तुक वाले शब्दों को मिलाओ। तुक वाले शब्द बेटा क्या होते हैं? जो सेम साउंड करते हैं। जैसे इंग्लिश में आप राइमिंग वर्ड सुनते हैं, वैसे ही हिंदी में जिनका स्वर जो होता है वो समान आता है, जो सुनने में एक जैसे लगते हैं, उनको हम तुक वाले शब्द कहते हैं। तो चलिए देखिए, मैंने मिला दिया है, मैं आपको बताती हूँ। दाने, दाने से मिलता जुलता शब्द क्या है? लाने। खाने, बताने।
अनार हज़ार और पत्ते लत्ते। तो ये तुक वाले शब्द हो गए। देखिए ये आपस में एकदम सेम साउंड करते हैं, ठीक है? इनका जो स्वर होता है वो समान होता है। दाने लाने, खाने बताने, अनार हज़ार, पत्ते लत्ते। तो जो साउंड जिनका सेम होता है, जिन्हें हम इंग्लिश में राइमिंग वर्ड्स कहते हैं, वही हिंदी में तुक वाले शब्द कहे जाते हैं, ठीक है? फिर है टेसू राजा बीच बाजार का ये एक एक्सरसाइज है, इसमें हमें कविता को पूरा करना है। टेसू राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार। तो ये कविता की कुछ पंक्तियाँ हैं जिनमें आधी अधूरी हैं, हमें उन्हें पूरा करना है। एक झुंड में कितनी भेड़ें, एक झुंड में भेड़ें कितनी, एक पेड़ पर पत्ती जितनी। तो ये हमने कंप्लीट कर दी पोयम। क्या था? टेसू राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार, एक झुंड में भेड़ें कितनी, एक पेड़ पर पत्ती जितनी। ठीक है, तो ये कविता को हमने पूरा कर दिया। अब है टेसू राजा बाजार अनार लेने गए थे। आप जब बाजार में जाते हैं तो क्या-क्या लेने जाते हैं? तुम बाजार में क्या लेने जाते हो? तो मैं बाजार से फल, सब्जी, खाने का सामान, किताब, पेन, रंग और बहुत कुछ लाता हूँ, है ना बेटा? आप बहुत कुछ लाते हैं बाजार से। तुम बाजार कैसे जाते हो? मैं बाजार अपने माता-पिता के साथ गाड़ी में जाता हूँ, है ना? कई बार आप गाड़ी से जाते हो, कई बार आप ऑटो से जाते हो, रिक्शे से जाते हो, तो आप जिससे भी जाते हो उस का नाम आप यहाँ पे लिख दोगे। और अधिकतर क्योंकि हम लोग छोटे बच्चे हैं तो हम लोग किसके साथ जाते हैं? माता-पिता के साथ जाते हैं। तो जितने छोटे बच्चे होते हैं वो अपने माता-पिता के साथ या किसी बड़े के साथ बाज़ार जाते हैं, अकेले नहीं जाते। ठीक है बेटा। फिर देखिए क्या है, नीचे दिए पक्षियों को पहचानो, इनके नाम लिखो। तो पहला क्या है? पहला पक्षी देखिए बना है बुलबुल। कैसे पहचाना? क्योंकि इसके सिर पे कलगी है, सिपाही बुलबुल है ये। फिर कौन सी है? कबूतर। और फिर कौन सा पक्षी है? तोता। तो आपने देखा बुलबुल बनी है, कबूतर बना है और तोता बना है। अब इसमें से जो बुलबुल है उस पर आपको निशान लगाना है। तो ये देखिए बुलबुल के आगे मैंने निशान लगाया हुआ है, ठीक है। तो ये बेटा आज की एक्सरसाइजेस थी। अब तक जितने आपने पाठ पढ़े हैं उनकी ये एक्सरसाइजेस हैं। इनको आप अच्छे से लर्न करिए, अच्छे से याद करिए, अपनी अपनी कॉपियों में लिखिए और जो चित्र दिए गए हैं उनको पहचानना सीखिए, उनका नाम लिखिए। जितनी भी वर्तनी है, स्पेलिंग्स हैं शब्दों की, अक्षरों की पहचानिए और उसको याद करके अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर अक्षरों में लिखिए और साथ ही चित्र बनाकर उनमें रंग भरने का अभ्यास करिए। Thank you.